हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे। Find the resultant for the given force system, also find the direction and position. Question में डायग्राम गिवन है, देखिए 300 न्यूटन डाउनवर्ड फोर्स है, 500 न्यूटन इंक्लाइन फोर्स है, 400 न्यूटन इंक्लाइन फोर्स है towards the point, 200 newton away from the point है। इस डायग्राम को हम रिजॉल्व करेंगे। देखिए 300 न्यूटन ओके डाउनवर्ड है, यहाँ पे 500 न्यूटन इंक्लाइन फोर्स है। मुझे with respect to x angle find करना है, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में 50 प्लस 70 दिया है, मतलब ये एंगल टोटल 120 हुआ और ये पूरा जो एंगल रहता है ये 180 रहता है। तो 180 माइनस 120 कितना हुआ, ये angle with respect to x मतलब ये 60 डिग्री हमने फाइंड किया, 180 माइनस 120 ओके। यहाँ पे देखिए इंक्लाइन फोर्स और एक दिया है थर्ड क्वाड्रेंट में 400 न्यूटन, यहाँ पे टूवर्ड्स द पॉइंट है, मतलब रिजॉल्व हम ऐसे करेंगे हॉरिजॉन्टल वर्टिकल ओके। यहाँ पे angle with respect to x दिया है मुझे, तो यहाँ पे 400 कॉस 50, 400 साइन 50 ओके। अभी इसको भी मैंने रिजॉल्व किया 500 cos 60, 500 sine 60 okay. Summation F x हम फाइंड करेंगे। समेशन एफ एक्स मतलब क्या होता है, जो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस है उनकी एडिशन करना। तो यहाँ पे देखिए हॉरिजॉन्टल फोर्स कितना है, 200 न्यूटन, 400 कॉस 50, 500 कॉस 60। तो यहाँ पे देखिए माइनस टू हंड्रेड क्योंकि ये लेफ्ट साइड में एक्स निगेटिव होता है, plus plus five hundred cos sixty plus four hundred cos fifty, इनकी हम एडिशन करेंगे तो एडिशन मिल जाएगी three zero seven point one one five newton summation F x. फिर बाद में summation F y, summation F y मतलब क्या होता है, जो वर्टिकल फोर्स होते हैं उनकी एडिशन करना। यहाँ पे वर्टिकल फोर्स एक, दो और ये तीन, ये डाउनवर्ड, ये अपवर्ड, ये डाउनवर्ड, डाउनवर्ड का साइन नेगेटिव, अपवर्ड का साइन पॉजिटिव, डाउनवर्ड का साइन नेगेटिव। तो यहाँ पे देखिए minus three hundred plus four hundred sine fifty degree minus five hundred sine sixty degree okay. Summation F Y हम फाइंड यहाँ पे हमने फाइंड किया बाय यूजिंग कैलकुलेटर ओके। फिर देखिए रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या है, square root of summation F x square plus summation F y square. Summation F x का वैल्यू कितना है three zero seven point one one four का square plus summation F y कितना आया four two six point five nine five का स्क्वायर ओके। रिजल्टेंट हमने कैलकुलेटर में सॉल्व किया तो आंसर मिल गया five two five point six four five newton okay. उसके बाद मुझे क्या फाइंड करना है, डायरेक्शन। डायरेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, theta equal to tan inverse modulus of summation F y upon summation F x. तो समेशन एफ वाई कितना है four two six point five nine five upon summation F x कितना है three zero seven point one one five. तो थीटा हमने फाइंड किया, थीटा का आंसर हमने कैलकुलेटर में सॉल्व किया fifty four point two four nine degree. उसके बाद हमको पोजीशन फाइंड करना है। पोजीशन कैसे निकालते हैं, समेशन एफ एक्स अगर पॉजिटिव है और समेशन एफ वाई निगेटिव है, F summation F x positive, summation F y negative, ये हमने कैलकुलेट किया है तो इसका एक समेशन एफ एक्स हमारा पॉजिटिव आया था और समेशन एफ वाई निगेटिव आया था। देखिए यहाँ पे समेशन एफ वाई नेगेटिव और समेशन एफ एक्स पॉजिटिव। तो ये हमने यहाँ पे अगर समेशन एफ एक्स पॉजिटिव है और समेशन एफ वाई नेगेटिव है तो रिजल्टेंट हमारा लाई होगा फोर्थ क्वाड्रेंट में। ओके, यहाँ पे देखिए फोर्थ क्वाड्रेंट में हमने ड्रॉ किया है एक्स पॉजिटिव और वाई नेगेटिव। ओके, यहाँ पे रिजल्टेंट का लिखा है और थीटा लिखा है। Okay, thank you.